देश के यशश्वी परधानमंत्री शिरी नरेंद्र भाई मोदी जी के अपने विशिष्ट नेत्रित्व के कारण भारत को अलग प्रकार का लाब होता हुआ लगातार दिखाई देता है हमरे सामने की घटना है 26 जनवरी का दिन है फ्रांस के राष्ट पती भारत की सडकों के ऊपर और मोदी जी के साथ प्रवास करते हैं घूंगते हैं लोगों को मिलते हैं और पबलिक में बैठ करके चाय पीते हैं ये एक बहुत बड़ी नई बात है कि दुनिया के एक महत्पुर्ण देश का राष्ट पती और जैपूर की सडकों के ऊपर घूंता है खरिदारी करता है इससे भारत की छवी दुनिया के अंदर अलग परकार की बनते हैं हमने देखा जी ट्वंटी के अंदर दुनिया के देश भारत के विभिन प्रांतों के अंदर उनके प्रतिनी दीग गए उन्होंने भारत की संस्कृति को देखा भारत के अंदर विभिन परकार के जो आटि उनको क्या अवशक्ता है उनकी क्या इंपोर्ट की अवशक्ता है उसको उन्होंने देखा और भारत की आर्थिकी को मजबूत करने का एक नया सिलसिला माने मोदी जी के नेत्रेतों में भारत के और भारत में बढ़ता हुआ दिखाए यह केवल अंतराश्ट्य चबी का सवाल हम रोजगार के अलग परकार के अवसर दुनिया के सामने प्रस्तुत कर रहे हैं हमने देखा 5 साल 7 साल पहले तक भारत यह जो मोबाइल 90% मोबाइल भारत इंपोर्ट करता था चीन से करता था जपान से करता था कोरिया से करता था और आज 90% मोबाइल भारत दुनिया में एक्सपोर्ट करता है ये ये जो आदान परदान माने मोदी जी के कारण हुआ उसके कारण संभव हुआ है और लाखो लाखो बच्चे इस र जो नौजवान वो सीमाओं के उपर लड़ता है अपना पढ़ान देता है बरसों बरसों से वो ये कहा करता था कि कोई ना कोई एक ऐसा स्थान होना चीए जहां पर 26 जनवरी 15 अगस्त को और श्रधांजली दी जाए अलबता इंडिया गेट के उपर श्रधांजली देने का का आरिक्रम होता था परंतु ब्रिटिश के द्वारा बनाया गया एक स्मार्क हम उसी को स्मरंड करते थे वो ब्रिटिशर्स जिन्होंने हमारे उपर अत्याचार किये भारतियों के उपर अत्याचार किये उनको भी हम श्रधासुमन अर्पित करते थे एक अलग से हमारे सैनी जो भारत की सिमाओं की रक्षा के लिए अपने प्राण देते हैं, ऐसे सिमाओं की सुरक्षा के लिए प्राण देने वालों के लिए अलग से समार्क बना करके हमने देखा 26 जानवरी को वहां पर शुद्धा सुमन अर्पित करने का करेंटरम हुआ, एक छोटी छोटी बात की चीनता करते हुए, देश को आगे बढ़ाना, श्री राम मंदिर का निर्मान हुआ, वो एक अलग परकार की आलोकिक घटना है, परन्तु राम मंदिर के साथ राष्टर मंदिर का निर्मान, यानि राम से राष्टर तक, राम राज की कलपना राष्टर के अंदर सर्वत्र जाए मेरा राष्ट्र और विक्सित राष्ट्र बने इस दिशा के अंदर देश को आगे बढ़ाने के लिए एक सक्षम प्रयास देश का हर वर्ग विकास के साथ जुड़े मेरे देश का गरीब जुड़े गरीब को खाने के लिए सुविदा देने के लिए उसको मुफ्त में राषन देने के लिए उसको रोजगार देने के लिए विश्व कर्मा योजना 13000 क्रोण रुपे की वो जो आठिसन है वो टेलर मास्टर है वो भारबर का काम करता है वो कुमार का काम सुनार का काम लुहार क काम बढ़ाई का काम मिस्त्री का काम वो जो कारीगर है उसकी क्वालिटी को बढ़ाना उसके रोजगार को बढ़ाना उसके लिए 13000 क्रोड रुपे की विवस्ता कर देना रेडी फडी वाला जो है उसकी आमदनी बढ़े उसका कारोबार बढ़े उसके लिए विवस्ता कर दे जहां राष्ट की चिंता वहां गरीब की चिंता गरीब बढ़ेगा तो मेरा राष्ट बढ़ेगा स्वास्थ की चिंता नहीं कर पाई कल्पना कभी कॉंग्रेस की विबिन्व सरकारें आई देश के अंदर पांच लाग रुपे का भीमा हम देखते हैं कहीं पर भी जाओ वह आई उष्मान काड लेकर करके शाते हैं प्राइवेट हस्पताल संकारीं हस्पतालें ओप्रेशन कराते हैं और कैशलेस की में फ्री में इलाज किराकर गरवापी साते ही भांच में स्थेन्ट डलना है Üभा बाइपास होना है बड़ी-बड़ी सर्जरीज वो सारी मुफ्त में हो रही है आयुश्मान भारत के अंदर हो रही है पचास क्रोड देश्वासी आयुश्मान भारत में कवर्ड है और हिमाचर परदेश में हिमकेर हमारी पूरवर्ती सरकार ने जैराम ठाकुर सरकार ने हिमकेर शुरू किया उसके अंदर है वो निर्मान करता है उसकी क्वालिटी की जिनता है उसकी मार्किटिंग की जिनता है कहा वो कल फार्लो कर यह नहीं जो हम पैदा कर रहे हैं अब यह राम की दीपावली हुई सब जगा बुलीजी कुभारों से बनेवे दीवे लेकर के जाने हर घर में कम से कम पांच दिये जलाने एक एक आदमी ने सौसो दिये जलाए और ट्रकों के हिसाब से दीपक हर शहर के अंदर बिके है इच्छो